सो हेलो एवरीवन, मैं विश्व कुमार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Sarkari Cafe ऑफिशियल के ऊपर। तो फ्रेंड्स, कल वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा था SSC MTS and हवलदार एग्जामिनेशन 2022 के लिए जो नॉर्दर्न रीजन था उसके लिए क्या आपका सेफ स्कोर था, जिसमें कि मैंने आपको बिहार और यूपी स्टेट का मैंने आपको बताया था कि कितना सेफ स्कोर रह सकता है कैटेगरी वाइज। मैं पूरा एनालिसिस करके मैंने आपको बताया था। तो अगर आप बिहार और यूपी के कैंडिडेट्स हैं और अगर आपको सेफ स्कोर जानना है एमटीएस के रिगार्डिंग और हवलदार के रिगार्डिंग, तो आप वो वाला वीडियो देख सकते हैं। आप उस वीडियो का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा या फिर कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, तो आप वहां पर क्लिक करके आप उसको भी देख सकते हैं। बाकी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नॉर्दर्न रीजन के बारे में, ठीक है। नॉर्दर्न रीजन जिसमें कि आपका दिल्ली, राजस्थान एंड उत्तराखंड, ये तीन स्टेट आपका जो यहाँ पर कवर होने वाला है। तीनों स्टेट का मैं यहाँ पर सेफ स्कोर आपको बताने वाला हूँ विथ एनालिसिस, ठीक है। तो आप इस वीडियो को देखिए अगर आप नॉर्दर्न रीजन से हैं तो, ठीक है। एंड मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स कि ये जो है नॉर्दर्न रीजन, ये थर्ड ऐसा मतलब रीजन है जहाँ पर कट ऑफ जो है हाई जाता है। पहले नंबर पर आपका सेंट्रल रीजन है, दूसरे नंबर पर नॉर्थ ईस्ट रीजन है एंड जो थर्ड नंबर पे आपका वो नॉर्दर्न रीजन ही है। तो तीसरे नंबर का ऐसा रीजन है जहाँ पर कट ऑफ आपका हाई जाता है। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ पर कि दिल्ली, राजस्थान एंड उत्तराखंड के लिए सेफ स्कोर क्या रह सकता है। लेकिन सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एनालिसिस करने वाले हैं, तो चलिए हम उसको देखते हैं। तो एनालिसिस में सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों हम लोग देखने वाले हैं कि आपका इस बार टोटल सीट्स अवेलेबल कितना है एंड प्रीवियस ईयर की बात करें तो प्रीवियस ईयर में कितना सीट्स अवेलेबल था। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ऊपर में 2021 का है और नीचे में 2022 का है। 2021 की अगर बात करें फ्रेंड्स तो दिल्ली में आप देख सकते हैं 703 सीट्स अवेलेबल थी एंड राजस्थान की बात करें तो 114 सीट्स अवेलेबल थी एंड जो उत्तराखंड था उसमें मात्र 53 यहाँ पर सीट जो है अवेलेबल थी। लेकिन फ्रेंड्स वहीं 2022 की अगर बात की जाए तो देख सकते हैं सीधे 700 से वैकेंसी जो इंक्रीज होकर के दिल्ली की 2168 हो चुकी है एंड वहीं राजस्थान में कम हो चुका है, राजस्थान में आपका 55 ही है, ठीक है। एंड उसके बाद उत्तराखंड में भी यहाँ पर वैकेंसी जो है इंक्रीज हो चुके हैं, यहाँ पर देख सकते हैं 501 टोटल यहाँ पर वैकेंसीज है। तो पहले 2021 में इस रीजन में 870 वैकेंसीज थी एंड इस बार आपका जो वैकेंसी है फ्रेंड्स वो दो गुना से भी ज़्यादा है, यहाँ पर तीन गुना से भी ज़्यादा यहाँ पर है, 2724 है। तो जाहिर सी बात है कि अगर यहाँ पर वैकेंसी ज़्यादा है तो यहाँ पर कट ऑफ लो जाने का चांसेस है, ठीक है। तो आइए पहले तो हम लोग प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देखते हैं कि जो आपका 870 यहाँ पर वैकेंसी था तो उस टाइम कितना आपका जो है, सॉरी हाँ 870 वैकेंसी के टाइम जो है कितना मतलब कट ऑफ गया था, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दिल्ली का यहाँ पर है, ठीक है। दिल्ली का कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं कि यूआर का देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। दिल्ली का यूआर नीचे होगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं दिल्ली का यूआर का गया था लगभग 92 के अप्रॉक्स में, ठीक है, 92 के अप्रॉक्स में गया था जब आपका 780 मतलब कितना था 870 था, ठीक है। 870 वैकेंसी के जब थी तो आपका इतना कटअप गया था, ठीक है। एंड उसी तरीके से ओबीसी का देखा जाए तो ओबीसी का भी 90% के मतलब 90 के आसपास था, ठीक है। ये आउट ऑफ 100 था फ्रेंड्स, क्योंकि 2021 में जो पैटर्न था वो मतलब 100 मार्क्स का पेपर होता था, लेकिन इस बार पेपर आपका 150 मार्क्स का है, ठीक है। तो इस बार जो कट ऑफ आपका रेडी होगा 150 मार्क्स के बेस पे ही बनेगा, जो कि इंग्लिश और जो जीके है उसके बेस पे बनने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से था दिल्ली का, आप देख लीजिए, ठीक है। एस सी एस टी का देख लीजिए, एस सी का आपका 87 का अराउंड था एंड एस टी का वहीं 85 के अराउंड, 84 85 यही था आपका, ठीक है।
तो ये दिल्ली का है फ्रेंड्स, ठीक है। आगे हम लोग बात करें अगर राजस्थान की, तो राजस्थान का भी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम सिमिलर है, ज़्यादा कुछ डिफरेंस है नहीं, ठीक है। राजस्थान का भी देख सकते हैं, यूआर की अगर बात करें तो यूआर का आप देख सकते हैं यहाँ पर है 92 93, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है 92 93। उसके बाद यहाँ पर बात करें ओबीसी की, तो ओबीसी का आप देख सकते हैं 91 है, ठीक है। तो ये पिछला साल का कट ऑफ है, तो उस समय उतना सीट था 870 एंड इस बार मतलब ट्रिपल यहाँ पर वैकेंसीज है और अभी भी और वैकेंसी इंक्रीज हो सकती है। ये सिर्फ टेंटेटिव वैकेंसीज ही एम टी मतलब एस एस सी बताई है, ये आगे भी वैकेंसी इंक्रीज हो सकती है। तो जाहिर सी बात है कि कट ऑफ आपका इस बार लो जा सकता है, ठीक है। तो आइए हम लोग नॉर्मलाइज मार्क्स यहाँ पर बात करते हैं कि नॉर्मलाइजेशन के बाद जो है आपका कितना मतलब स्कोर जाने वाला है, ठीक है। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर दिल्ली की अगर बात करें फ्रेंड्स, तो दिल्ली के लिए देखिए यहाँ पर कैटेगरी वाइज है। यूआर की अगर बात की जाए तो 120 प्लस, ये जो है सारा का सारा जो है आपका जितने भी मार्क्स है ये सारा का सारा जो है आपका नॉर्मलाइज मार्क्स है, ठीक है, नॉर्मलाइज मार्क्स। एंड आपको पता होना चाहिए कि कितना तक नॉर्मलाइजेशन होता है फ्रेंड्स। तो देखिए नॉर्मलाइजेशन जो होता है आपका वो एक से भी एक मार्क्स से भी हो सकता है और एक से लेकर के पंद्रह अट्ठारह भी जा सकता है ये, ठीक है। इतना मार्क्स तक आपका नॉर्मलाइजेशन हो सकता है, शिफ्ट पर डिपेंड करता है। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स बोल रहे थे कि पहले जो फेज हुआ था उसमें जो है ईजी क्वेश्चंस आए थे एंड जो बाद वाला फेज हुआ था उसमें जो है हार्ड क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। तो मतलब ये डिपेंड करेगा कि जिस भी शिफ्ट में हार्ड क्वेश्चन आएंगे उसमें आपका ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है। तो एक से लेकर के अट्ठारह बीस नंबर तक भी आपका नॉर्मलाइजेशन हो सकता है फ्रेंड्स, ठीक है, वो आपका शिफ्ट पर डिपेंड करेगा। तो ये नॉर्मलाइजेशन मतलब किया हुआ ही मार्क्स है यहाँ पर, ठीक है। तो यूआर के लिए 120 प्लस आपका नॉर्मलाइजेशन होने वाला है, ठीक है। ओबीसी के लिए 120 प्लस, एससी के लिए 110। अब देखिए यहाँ पर दोनों का सेम में इसीलिए बोल रहा हूँ फ्रेंड्स कि देखिए यहाँ पर जो वैकेंसीज कम होती है दिल्ली में, ठीक है। इस बार भी दिल्ली मतलब वैकेंसी है लेकिन इसमें यहाँ पर कैंडिडेट्स भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं, अप्लाई करते हैं बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, जिसके कारण से यहाँ पर कट ऑफ जो है हाई चला जाता है। यूआर एंड ओबीसी का मतलब सेम टू सेम चला जाता है क्योंकि जो फॉर्म फिलअप होता है फ्रेंड्स वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है यहाँ पर, ठीक है। तो सीट्स ज़रूर है लेकिन कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा टफ है, इसीलिए यहाँ पर 120 प्लस है, ठीक है। एससी के लिए 110 प्लस आपका है तो ठीक है, एसटी के लिए 105 प्लस, ईडब्ल्यूएस के लिए 115 प्लस एंड एक्स सर्विसमैन के लिए तो मतलब कुछ कहना ही नहीं है, ठीक है। 90 प्लस लाओ और आपको फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। एंड पीडब्ल्यूडी की बात करें यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो 105 प्लस का आपको रहना होगा, ठीक है। ये नॉर्मलाइजेशन वाला मार्क्स मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ, ठीक है। अगर आपका मतलब रॉ स्कोर आपका मान के चलिए कि 110 115 भी आ रहा है और यूआर कैटेगरी से हैं आप, तो नॉर्मलाइजेशन होकर के आपका जो हो सकता है कि 120 प्लस आपका मार्क्स चला जाए आउट ऑफ 150, ठीक है। तो यही आपको देखना है फ्रेंड्स, इतना ही आपका रह सकता है, ठीक है। ये दिल्ली का मैंने आपको बताया। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यूके का, यानी कि उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के लिए भी सेम है, यूआर के लिए 120 प्लस, ओबीसी के लिए 120 प्लस, एससी के लिए 114 प्लस, एसटी के लिए 112 प्लस, ईडब्ल्यूएस के लिए 118 प्लस, एक्स सर्विसमैन के लिए 90 प्लस एंड पीडब्ल्यूडी के लिए 115 प्लस। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आप उत्तराखंड से हैं तो आप इसको देख लीजिए, इसी के आसपास आपका स्कोर रहने वाला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं राजस्थान के, जो कि लास्ट है हमारा। तो राजस्थान का देखिए 123 प्लस यूआर के लिए जाने वाला है, ओबीसी के लिए 120 प्लस, ठीक है। यहाँ पर देखिए राजस्थान में कट ऑफ जो है आपका थोड़ा हाई भी जा सकता है इस बार, क्योंकि पिछले साल की अपेक्षा अगर बात की जाए तो पिछले साल की अपेक्षा यहाँ पर जो है कट ऑफ थोड़ा सा यहाँ पर मतलब मतलब सॉरी कट ऑफ की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर सीट्स जो है काफ़ी कम है, ठीक है, वैकेंसी कम है राजस्थान में इस बार पिछले साल की अपेक्षा, तो इसके कारण से यहाँ पर जो कट ऑफ थोड़ा सा यहाँ पर हाई जा सकता है आपका, ठीक है। हो सकता है कि यूआर के लिए 125 प्लस चला जाए, ओबीसी के लिए 125 चला जाए उसका भी, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना लेकर के चलिए कि 114 प्लस एससी, एसटी के लिए 112, ईडब्ल्यूएस के लिए 117 प्लस, एक्स सर्विसमैन के लिए 90 प्लस एंड पीडब्ल्यूडी के लिए 115 प्लस, ठीक है। तो यही आपका जो है कट ऑफ रहने वाला है। तो राजस्थान के लिए मैंने आपको बता दिया। तो जो भी नॉर्दर्न रीजन में तीन स्टेट्स हैं, राजस्थान, दिल्ली एंड उत्तराखंड, तो तीनों को मैंने आपको बता दिया। बाकी आप लोग मुझे देख के बताना कि आपका सेफ स्कोर मतलब, मतलब जो आपको रॉ, रॉ मार्क्स है आपका कितना बन रहा है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताना। एंड नेक्स्ट वीडियो में आपको किस जोन का चाहिए, ठीक है। अभी मैंने सेंट्रल रीजन का कवर कर दिया एंड आज मैंने नॉर्दर्न रीजन का भी कवर कर दिया। बाकी और भी रीजन के लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताना कि नेक्स्ट वीडियो किस रीजन के ऊपर लाया जाए, तो मैं उसको फटाफट से कल वाले वीडियो में मैं आपको लेकर के आ जाऊँगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को यहाँ पर रखते हैं फ्रेंड्स। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।